नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। N T A U G C NET के तरफ से एक बहुत बड़ा सा न्यूज आया है। कुछ लोगों के लिए अच्छा हो सकता है, कुछ लोगों के लिए बुरा हो सकता है। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, दिसंबर दो हज़ार बीस एंड जून दो हज़ार इक्कीस का एग्जाम अपडेट ऑलरेडी आ चुका है। तो चलिए हम चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहां जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ टीचिंग रिलेटेड सारे के सारे studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो, ये है यूजीसी नेट का ऑफिशियल वेबसाइट। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको ठीक से दिखाई दे। यहाँ देखिए लेफ्ट साइड में मेंशन किया गया है करंट इवेंट्स। करंट इवेंट्स में जो फर्स्ट जो नोटिफिकेशन है आप यहाँ देख सकते हो, पब्लिक नोटिस डेटेड दस आठ दो हज़ार इक्कीस, opening of the online portal for submission of online application from form for June दो हज़ार इक्कीस यूजीसी नेट। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है, तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। देखिए ये है इसका नोटिफिकेशन। तो यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है पब्लिक नोटिस डेटेड दस आठ दो हज़ार इक्कीस, opening of the online portal for submission of online application form for the June दो हज़ार इक्कीस U G C NET. Due to the uh, postponement of December twenty twenty U G C NET in view of the COVID nineteen, the schedule of the June twenty twenty-one U G C NET has been delayed. In order to regularize the U G C NET examination cycles, the National Testing Agency N T A with the concurrence of U G C has merged both U G C NET of December twenty twenty and June twenty twenty-one cycles. तो यहाँ देखिए, ये कोविड के चलते एग्जाम नहीं हो पाया, इसलिए यूजीसी ने अभी बोल रहा है कि दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी का जो एग्जाम है और जो जून दो हज़ार इक्कीस का जो एग्जाम है, ये दोनों को मर्ज कर दिया जाएगा। तो इसमें से जिन्होंने भी दो हज़ार बीस में जो फॉर्म भरा था, मीन्स दिसंबर बीस में, तो उनके लिए एक नुकसान यह है कि उनको एक अपॉर्चुनिटी उनका मिस हो रहा है। हाँ कि नहीं? आप यदि देखोगे तो उनका एक अपॉर्चुनिटी यहाँ मिस हो रहा है, मगर हम क्या करें, हम कुछ नहीं कर सकते। मगर यह ये इस प्रकार का नोटिफिकेशन आया है। Then देखिए सेकंड में यहाँ जो मेंशन किया गया है, the candidates who have registered for the U G C NET of December twenty twenty cycle but have not been able to complete the application process, they can also complete this process. ठीक है, तो एक अच्छा खबर भी है, बुरा खबर भी है। बाकी हम एक शेड्यूल देख लेते हैं। The schedule of the U G C NET June दो हज़ार इक्कीस का ये शेड्यूल है। Online registration and the submission of the application form complete all the respect through the N T A website. ये आपका शुरू होगा दस अगस्त से और ये चलेगा कब तक, पाँच सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक, up to eleven fifty P M. ठीक है, then last date of successful of transaction of examination fee is six September तक आप इसको ट्रांजैक्शन कर सकते हो, मीन्स आप जो पेमेंट करना है पेमेंट कर सकते हो। Then correction of the particulars in the application fee कब से होगा, ये सात सितंबर से लेकर बारह सितंबर तक होगा। ठीक है, then downloading of admit card N T A website ये अनाउंस कर दिया जाएगा। Then date of examination देखिए आ गया है सिक्स अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस, अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन।
सिक्स अक्टूबर से लेकर इलेवन अक्टूबर तक होगा। Timing of examination first shift आपका नौ बजे से लेकर बारह बजे तक होगा, then second shift आपका तीन बजे से लेकर छह बजे तक होगा। और बाकी इसका वेबसाइट यहाँ मेंशन किया गया है, तो आप चाहो तो इसका भी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। Then the slot of the J R F of both U G C NET of December twenty twenty and the June twenty twenty one cycle will be merged. ठीक है, ये भी देखिए, ये भी एक बहुत बड़ा मीन्स बुरा खबर है जो December ट्वेंटी ट्वेंटी स्टूडेंट के लिए। ठीक है, while the methodology of subject wise cum category wise allocation of J R F shall remain unchanged. The candidates are advised to keep visiting the official website N T A and for the uh, tested updates, latest updates, sorry. तो इस प्रकार का एक अच्छा खबर भी है, बुरा खबर भी है। तो जिन्होंने दो हज़ार बीस का एग्जाम नहीं दे पाया है तो उनके लिए एक बुरा खबर है, क्योंकि ये मर्ज हो रहा है। बाकी ये जो सर्टिफिकेट भी जो इश्यू होगा ये भी आपको अभी आपने सुना होगा लाटे लास्ट जो जिन्होंने दो हज़ार अठारह में दिसंबर और उन्नीस उनका जो टाइम है उसको एक्सटेंड कर दिया गया था, तो आपको इस टाइप का अपॉर्चुनिटी शायद नहीं मिलेगा। तो एक छोटा सा नोटिफिकेशन है तो मैंने आपको बता दिया। आप चाहो तो आपका जितने भी सारे दोस्त है, जो भी फ्रेंड है एनटीए के लिए प्रिपेयर हो रहा है यूजीसी नेट जेआरएफ के लिए, तो आप इस वीडियो को भी शेयर कर सकते हो। इसके ऊपर मैं एक सेकेंड टाइम एक वीडियो बनाऊंगा कि क्या क्या आपको नुकसान होगा, क्या क्या आपको फायदा होगा। अभी जस्ट मैंने एक इन्फॉर्मेशन के लिए अभी बना दिया हूँ। तो ये है इसका लेटेस्ट नोटिफिकेशन और इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां जाकर भी आप इसको डाउनलोड करके भी आप देख सकते हो। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.